कच्चे तेल में मजबूती की एक वजह और भी हो सकती है, वो भी एक बार जरा समझा जाए। अमेरिका में एक बड़ा ही ज़बरदस्त बर्फीला तूफान आया है, मतलब भयंकर वाला है। तो कुशल तैयार है सारी डिटेल्स लेकर। कुशल बताइए, टेम्परेचर कितना चल रहा है?
बिल्कुल सर।
माइनस पचास,
<laughs> बहुत ज़्यादा, बहुत एक्सट्रीम है वो और अपने आप में 25 करोड़ से ज़्यादा अमेरिकन और कैनेडियंस इस चीज़ से प्रभावित होते हुए दिखे हैं।
पच्चीस करोड़,
25 करोड़ से ज़्यादा 250 million people across US and Canada.
my God.
तो यहाँ पर जो इम्पैक्ट हो रहा है इस चीज़ का, ये भी मैं आपको बता दूँ, शनिवार को 2700 से ज़्यादा एयरलाइंस जो है कैंसिल होती हुई दिखी हैं फ्लाइट्स। तो डेफिनेटली इसका क्लियर कट यही इम्पैक्ट है कि कहीं ना कहीं जो पावर शॉर्टेज हो रही है, जो पावर कट्स हो रहे हैं अक्रॉस यूएस, और साथ ही जो एनर्जी प्रोडक्शन है वहां पर भी कमी आती हुई दिख रही है, क्योंकि ऑब्वियसली जिस तरह की स्थिति वहां पर बनी हुई है अभी सिचुएशंस काफ़ी देखना होगा कि यहाँ पर कब इंप्रूवमेंट साइकिल हमें वापस से लौटते हुए दिखते हैं। बट लार्जली पावर शॉर्टेज है, एनर्जी की कमी है, तो ऑब्वियसली ऑयल जो है वहां पर सबसे ज़्यादा यूज होता हुआ दिखेगा। पिछले हफ्ते भी हमने देखा लगभग छः साढ़े छः परसेंट की बढ़त हमें कच्चे ब्रेंट क्रूड में देखने को मिली थी। इससे पॉजिटिव इंपैक्ट तो डेफिनेटली ओएनजीसी, ऑयल इंडिया या जितनी भी ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनी है उनके लिए, क्योंकि ग्लोबल स्तर पर अगर कच्चा तेल बढ़ता है तो इनके लिए फायदे की बात होती है। नेगेटिव ऑफकोर्स पेंट कंपनियां हैं, टायर कंपनियां हैं और साथ ही एविएशन, तो इनके लिए जेट फ्यूल एनी which बढ़ता हुआ नजर आएगा। और दूसरी तरफ जो इंटरनेशनल फ्लाइट्स है काफी सारी कंपनियों की, वो भी यूएस की तरफ कैंसिल होती हुई दिख रही हैं, तो कहीं ना कहीं उसका इंपैक्ट नेगेटिवली आपको एविएशन कंपनियों पर आता हुआ दिख सकता है। दूसरी चीज है लेड, जो कि बैटरीज में इस्तेमाल होने वाली एक एनर्जी कमोडिटी है, तो लेड की प्राइसेस डेफिनेटली बढ़ेंगी क्योंकि पावर शॉर्टेज है, तो डेफिनेटली जो बैटरी की कीमतें हैं वहां पर आपको इंक्रीमेंट आता हुआ दिखेगा, जिस वजह से जो नेगेटिव इंपैक्ट है वो आपको जो बैटरी प्रोड्यूसर्स है, अमर राजा बैटरीज, एक्साइड इंडस्ट्रीज, हो सकता है कि आगे चलकर अगर लेड की कीमतें और ज्यादा बढ़ती हैं कुछ हफ्तों के लिए भी, तो इनके तिमाही नतीजों पर भी इस चीज का असर पड़ सकता है। और अंत में कॉफी, डेफिनेटली इसकी खपत बढ़ती है, तो यहां पर भी कॉफी की प्राइसेस भी अगर आप देखें तो पिछले हफ्ते पांच परसेंट की ग्रोथ यूएस के कॉफी फ्यूचर्स में आती हुई दिखी थी, जिसका पॉजिटिव इंपैक्ट आपको CCL products, Tata coffee, Tata consumer products जैसी कंपनियों पर आगे चलकर पड़ता हुआ दिख सकता है।
ओके, तो ये है आपके लिए अमेरिका के बर्फीले तूफान की वजह से जबरदस्त बेहाल होते हुए अमेरिका और कनाडा के नागरिक। तो कॉफ़ी की बढ़ खपत बढ़ेगी और चाय की खपत बढ़ेगी।
हम्म बिल्कुल।
चाय तो वैसे वो लोग कम पीते हैं,
हम्म
चाय कम
पीते तो हैं, कॉफ़ी ज़्यादा पीते हैं।
Black coffee.
कॉफ़ी ज़्यादा Yes
और बाकी तो वो ड्रिंक्स वगैरह तो खैर उनके कल्चर में है ही, तो नेचुरली वहाँ तो मौसम वैसा है।
हम्म बिल्कुल।
और उसके अलावा कच्चे तेल की डिमांड ज़्यादा बढ़ेगी, हीटिंग ऑयल वगैरह ये सब के सब।
हम्म और जो इंडियन कंपनीज के कुछ प्रोडक्शन है वो शॉर्ट टर्म डिसरप्शन आ सकता है, जिनके भी प्लांट्स हैं वहाँ पे आसपास, स्पेशली न्यूयॉर्क एरिया में है, उसके ऊपर के हैं, वहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम आ सकती
करेक्ट, हाँ। हम्म, तो ये लोग तो फिर कैसे क्रिसमस से न्यू ईयर के सेलिब्रेशंस तो मतलब ठप हो गए होंगे काफ़ी, है ना?
काफी जगह पे हुआ है सर, पावर आउटेज हो गई है
है, काफ़ी जगह पर आपको
और आप बता रहे हो सत्ताईस सौ फ्लाइट तो उड़ी नहीं,
क्रिसमस डे को भी, उड़ी नहीं।
हम्म
तो लोगों को इधर से उधर आना जाना तो भी बड़ा मुश्किल
Exactly.
बड़े कैंसिलेशन हो रहे हैं।
काम है, है ना?
यस Sir, बहुत ज़्यादा
Correct.
एयरपोर्ट पे अटक गए लोग, ये वो बड़ा बुरा हाल है।
प्रॉब्लम है।
स्पेशली जब आप है ना छुट्टियां मनाने घूमने फिरने के लिए निकलो और तब ऐसा हो जाए तो बड़ी तकलीफ वाला मामला।
हम्म।